निरंजन फल एक प्रकार का नट्स है, जो सेहत के लिए बेहद गुणकारी होता है, क्योंकि निरंजन फल पोशक तत्वों से भरपूर होता है, निरंजन फल को मालवा फ्रूट भी कहते हैं निरंजन फल शक्तिशाली एंटी इंफ्लमेटरी और एंटिक्सिडेंट गुनों से भरपूर होता है साथ ही इसमें विटामिन B1, विटामिन B2, कैल्शियम, आईरन और घुलनशील फाइबर जैसे तत्व भी मौजूद होते हैं जो स्वास्थे के लिए लाबकारी होते हैं तो आईए जानते हैं निरंजन फल खाने के क्या-क्या फाइदे होते हैं कब्स में फाइदे मन्द अगर आप कब्स की समस्या से परेशान है और इस समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आपको निरंजन फल का सेवन करना चाहिए जी हाँ, क्योंकि इसमें पाया जाने वाला फाइबर मलत्याग को आसान बनाता है और कब्स की समस्या से छुटकारा मिलता है शरीर को करे डिटॉक्स शरीर को स्वस्थ रखने के लिए बॉडी को डिटॉक्स करना जरूरी होता है ऐसे में अगर आप निरंजन फल का सेवन करते हैं तो इस से शरीर में जमे टॉक्सिन्स बाहर निकलते हैं और शरीर डिटॉक्स होता है त्वचा को रखे स्वस्थ अगर आप निरंजन फल का सेवन करते हैं तो यह त्वचा को लाब पहुचाता है जी हाँ इस फल के सेवन से टॉक्सिन्स बाहर निकलते हैं जिससे त्वचा से जुड़ी कई समस्याएं दूर होती है जो गले में होने वाले संक्रमन के लक्षणों को कम करने में मदद करते हैं सूजन को करे कम शरीर में किसी भी प्रकार की सूजन की समस्या होने पर अगर आप निरंजन फल का सेवन करते हैं तो यह फाइदे मन्द होता है जी हां, क्योंकि इसमें पाया जाने वाला anti-inflammatory गुण सूजन को कम करने में मदद करता है। अनिद्रा में फाइदे मन्द, नींद ना आने यानी अनिद्रा की समस्या होने पर अगर आप निरंजन फल का सेवन करते हैं, तो यहां फाइदे मन्द होता है। जी हां, क्योंकि इस फल में कई ऐसे गुण मौजूद होते हैं, जो अनिद्रा की समस्या को दूर करने में मदद करते हैं। तो दोस्तों इस तरह की और जानकारी युक्त विडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।